किसान साथियों, आपके धान के अंदर से ज़्यादा कल्ले नहीं निकल रहे हैं, फुटाव अच्छी तरीके से नहीं हो रहा है और आप बहुत सारे तरह तरह के खाद डाल चुके हैं, स्प्रे कर चुके हैं, लेकिन जो आप सोच करके खाद डालते हैं वैसा आपको रिजल्ट देखने को नहीं मिलता। आज की इस वीडियो में आपको शानदार वाला खाद बताने वाले हैं, स्प्रे बताने वाले हैं, जिसके बाद आप अपने खेत के अंदर जबरदस्त ग्रोथ पाएंगे, जबरदस्त कल्लों का विकास होगा और जो ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले हैं वो आपके खेत के अंदर निकलने वाले हैं। वहीं किसान साथियों, आगे चल के जो हमारे खेत के अंदर कई सारे ऐसे होते हैं मेड़े जिसमें से हमारी बालियां जो हैं ढंग से नहीं निकल पाती हैं, एक एक पौधे में बाली निकलती है, बाकी का जो पौधा है वो खाली रह जाता है। ऐसी समस्या भी आपको आगे चल के बिल्कुल नहीं आने वाली है। अगर आज आप ये वाली वीडियो देख लेते हैं और मेरे बताए हुए खाद फॉर्मूले का इस्तेमाल कर लेते हैं, आपको जबरदस्त कल्ले निकालने से कोई नहीं रोक सकता, पौधे को पीलापन दूर हो जाएगा, ग्रोथ शानदार वाली चलेगी, आगे चल के आपको धान से अच्छा उत्पादन मिलेगा। तो ये तो हमारी जो इस वीडियो में जानकारी आपको मिल जाएगी, इसलिए वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखें ताकि आपसे जो उत्पादन है इस बार वो ज़्यादा मिल पाए। तो किसान साथियों, ये जो वीडियो है आपको बहुत ही मेहनत से आपके लिए तैयार करके आपके लिए लेकर के आते हैं, इसलिए वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और इसे किसान साथियों के साथ शेयर भी करो ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंचे। हम किसानों की मदद के लिए ही वीडियो बनाते हैं, अगर उन तक ये वीडियो पहुंचेगी तो उनका फायदा हो जाएगा। किसान साथियों देखिए, होता क्या है, हम जब खेत के अंदर ज़्यादातर खाद डालते हैं तो सबसे पहले हमें अपने खेत के अंदर देखना चाहिए कि हमारे खेत के अंदर अभी कौन से पोषक तत्व की, कौन से खाद की जो कमी है वो चल रही है, जिससे हमारे पौधे को प्राप्त जो है पोषक तत्व नहीं मिल रहे हैं और जो ग्रोथ है वो अच्छी तरीके से नहीं हो रही है। तो वो कौन से कारण होते हैं जो कि हम बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते और अपनी फसल के अंदर उन सब की कमी रह जाती है और आगे चल के हमको अच्छा उत्पादन नहीं मिलता और ना ही हमारा खेत में कल्लों का विकास बढ़िया तरीके से हो पाता है। किसान साथियों, जैसे हमारे धान लगे हुए 20 से 40 दिन हो जाते हैं, तो 20 से ये जो 40 दिन का समय होता है, हमारे धान लगाने से 40 दिन तक जो समय होता है, यानी कि एक महीना 10 दिन का समय, इसी टाइम के अंदर हमको अपने धान के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों का फुटाव कराना रहता है और इसी समय आपको बिल्कुल सही खाद और सही स्प्रे का प्रयोग करना है। तो अभी आपके धान अगर 40 दिन के हो चुके हैं तो भी आप ये वीडियो को देखें और अपने खेत के अंदर स्प्रे करें और ये खाद डालें जो मैं आपको बताने वाला हूँ। किसान साथियों, सबसे पहले बात करेंगे हम खाद के बारे में। और खाद, ये जो खाद है, ये खाद हमारा हम स्प्रे के रूप से अपने धान के पौधे को देने वाले हैं। तो इसको किस तरह से हमें तैयार करना है उसके बारे में आपको जानकारी दे देते हैं। किसान साथियों, आपको लेनी है फेरस सल्फेट। जी हाँ किसान साथियों, आपको फेरस सल्फेट लेना है चिलेटेड फॉर्म के अंदर और इसकी मात्रा आपको लेनी है 100 ग्राम। 100 ग्राम फेरस सल्फेट आपको लेना है चिलेटेड, और इसी के साथ में किसान साथियों आपको लेना है जिंक सल्फेट। जिंक सल्फेट आपको 150 ग्राम लेना है, चिलेटेड जिंक लेनी है आपको। इसमें आपको किसान साथियों एक चीज का और जो है आपको इसके अंदर मिलाना है वो है किसान साथियों आपको इसके अंदर मिलाना है बोरोन। बोरोन आपने मिला दिए, अपने तीन कॉम्बिनेशन तैयार हो गए। और इसमें आपको एक चीज और मिलानी है, वो है किसान साथियों यूरिया। यूरिया की आपको मात्रा लेनी है किसान साथियों एक ग्राम। देखिए आपको यूरिया की मात्रा एक किलो लेनी है, एक किलो आपको यूरिया लेना है। किसान साथियों अपना देखिए सब चीज़ों की मात्रा आपको दोबारा बता देता हूँ। जिंक अपना लेना है हमें डेढ़ सौ ग्राम chelated zinc, ferrous sulphate अपना हो गया सौ ग्राम और बोरोन सौ ग्राम और यूरिया जो है वो आपका एक किलो हो गया। वहीं किसान साथियों आपको इन सबको अलग अलग घोल इनका तैयार कर लेना है और घोल तैयार करने के बाद आपको इसका घोल तैयार करने के बाद अपने धान की फसल में इसका स्प्रे कर देना है। ये किसान साथियों आपको एक एकड़ की जो डोज है वो बताइए, आपको एक एकड़ में जो है इसका इस्तेमाल करना है और एक एकड़ के धान के अंदर इसका स्प्रे कर दें। किसान साथियों स्प्रे जब भी आप करें तो स्प्रे करने का सही समय आपको देखना है। स्प्रे आप अपने धान की फसल में चार बजे के टाइम करें। चार बजे के टाइम जो धूप होती है वो कम होती है और इस समय स्प्रे करना बढ़िया माना जाता है। तो किसान साथियों चार बजे आप अपने धान के अंदर स्प्रे कर दें। अब किसान साथियों आपको मैं बताने वाला हूं एक खाद, जो कि खाद हमें अपने पौधे के अंदर, धान के पौधे में हमें अपने मिट्टी में डालना है, जड़ों के माध्यम से जो है उसकी पूर्ति करानी है और इसके अंदर एक चीज ऐसी और मिलानी है जिससे हमारे जो धान का पौधा है वो जड़ों का विकास अच्छे से करे, क्योंकि जब जड़ों का विकास हमारे पौधे में अच्छे से हो पाएगा तो उसके बाद में जो पौधा है जब जड़ें अच्छे से ग्रोथ करेंगी तो पौधा तैयार होगा बढ़िया और जो पौधा है वो नए नए कल्लों का विकास करेगा। इसलिए किसान साथियों पौधे को आपको जो मैं अब खाद बता रहा हूँ ये पूरे के पूरे खाद आपको देने हैं और इसमें आपको जितनी मात्रा बताई जा रही है अभी तक सबकी वही मात्रा आपको रखनी है। अब किसान साथियों देखिए आपको अपने खेत में डालने के लिए लेना है यूरिया। यूरिया की मात्रा आपको लेनी है चालीस किलो। किसान साथियों आप अपने खेत के अंदर कितना भी कुछ भी खाद डाल दें, लेकिन जब तक यूरिया की पूर्ति नहीं करेंगे आपके धान में अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। आपके जो पौधे हैं वो अच्छी ग्रोथ नहीं करने वाले, क्योंकि किसान साथियों यूरिया जो है वो नाइट्रोजन की पूर्ति करता है, जिससे हमारा पौधा हरियाली लेकर के चलता है। जब हमारा पौधा हरा भरा होता है तो पौधा हमारा जो नाइट्रोजन है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है वो बढ़िया तरीके से होती है, इसलिए नाइट्रोजन का पौधे में देना बहुत ही जरूरी है। किसान साथियों नाइट्रोजन हो गया, यानी कि हमें यूरिया का एक बैग ले लेना है चालीस किलो, उसी के साथ आपको लेना है एक किलो ह्यूमिक एसिड। किसान साथियों ह्यूमिक एसिड हम ले रहे हैं जड़ों के विकास के लिए, क्योंकि यूरिया के अंदर हम ह्यूमिक एसिड मिला के डालेंगे, इससे हमारा जो पौधा है वो जड़ों का बढ़िया तरीके से विकास कर पाएगा और जो जमीन में पड़े पोषक तत्व हैं वो भी जो है सक्रिय हो जाएंगे और उनका भी फायदा हमारे फसल को मिल जाएगा, जिससे हमारी फसल अच्छी तरीके से ग्रोथ लेकर के चलेगी और बढ़िया रिजल्ट उसको मिलेगा। तो किसान साथियों अच्छा उत्पादन लेने के लिए ये खाद इस्तेमाल करें।